इस Question में दिया कि एक वर्ग का परिमाप एक आयत के परिमाप के आधे के बराबर है। वर्ग का परिमाप 40 मीटर है, इसकी चौड़ाई लंबाई की दो तिहाई है, तो आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करो। देखिए मैं पहले एक वर्ग बना लेता हूँ, ठीक है। अब इसकी साइड में मान लेता हूँ ए ए और इसकी ये चौड़ाई बी है और इसकी ये एल है। अब इस Question में दिया क्या है उसको समझो कि वर्ग का परिमाप दे रखा है। वर्ग का परिमाप क्या होता है, फोर ए। हर लाइन को पढ़ते जाओ और अपना लिखते जाओ। फोर ए की वैल्यू मुझे चालीस दे रखी है, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी दस। अब देखो आयत के परिमाप के आधे के बराबर है, ठीक है, तो आयत का परिमाप क्या रहा होगा, आयत का परिमाप इसका डबल रहा होगा <coughs> मतलब एट्टी रहा होगा। आयत का परिमाप एट्टी रहा होगा, क्या एट्टी। अब देखो आगे एक लाइन लिखी, इसकी चौड़ाई इसकी लंबाई की दो तिहाई है, ठीक है। तो अगर मैं लंबाई को क्या मान लूं थ्री एक्स, तो चौड़ाई क्या हो जाएगी मेरी टू एक्स, दो तिहाई होगी, ठीक है। अब आयत का परिमाप क्या होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई का डबल, ठीक है। लंबाई प्लस चौड़ाई कितनी आ गई फाइव एक्स, इसका डबल, और ये वैल्यू दे रखी है अस्सी, तो यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी एट, एक्स की वैल्यू एट आ गई, एक्स की वैल्यू एट आ गई तो मेरी लंबाई कितनी होगी थ्री एक्स, थ्री एक्स को एट से मल्टीप्लाई किया चौबीस, और चौड़ाई क्या होगी टू एक्स मतलब सोलह, <coughs> सॉरी, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल पूछा है, क्षेत्रफल क्या होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, चौबीस इंटू सोलह। अब देखो चौबीस इंटू सोलह करने मत बैठ जाना, ठीक है। आप सीधा देख लो कि सबकी यूनिट डिजिट अलग है, तो यहाँ पे पक्का यूनिट डिजिट तो चार ही आएगी, और चार यूनिट डिजिट एक ही ऑप्शन में दे रखी है तीन सौ चौरासी, ठीक है। हाँ कई लोगों का ठीक है कि भाई ये देखो मल्टीप्लाई इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है, सोलह चौके चौंसठ का चार लिखा, हासिल छः, सोलह दो बत्तीस और छः अड़तीस, ठीक है। तो इस टाइप से आप कर भी सकते हो, बट देखो करने में आपको चार या पाँच सेकंड तो लगे, बट आप unit digit within one second लगा सकते हो, ठीक है। कि देखा छः चौका चौबीस, ये Question ऐसे होते हैं जो आपका टाइम बचाते हैं, और टाइम आपका जितना बचेगा उतना ज़्यादा अच्छे Question में आप डिवोट कर पाओगे अपना टाइम, और वहाँ पे कॉन्फिडेंस बूस्ट भी होता है आपका कि आपके पास काफ़ी टाइम बचा हुआ है और आप एक कोई भी अच्छा Question आ गया तो उसको आप टैकल कर पाते हो, ठीक है। तो इस टाइप से आपको कैलकुलेशन को जितना स्किप कर सकते हो उतना स्किप करने की आदत मॉक में लगा लो, तो वो एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा उसका।